नमस्कार, कैसे हैं आप? पत्रकारिता के चीनी एजेंटों पर लोकसभा में खुद गृह मंत्री बोलने लगे। उससे पहले bjp के कद्दावर सांसद निशिकांत दुबे ने तो News Click का नाम लिया और साथ-साथ उसके सुप्रीमो प्रबीर पुरकायस्थ और जिसे हम और आप धान गेहूं एक्सपर्ट कहते हैं, वो अभिसार शर्मा का भी नाम ले लिया। जो ही News Click का एक मामला सामने आया, delhi high court में जाकर के जांच एजेंसी ने प्रबीर पुरकायस्थ के मामले पर कार्रवाई की अनुमति मांगी। क्योंकि इस मामले में delhi high court ने उस पर रोक लगा दी हुई थी, इसीलिए इसकी जरूरत थी। ईडी पहले ही पुरकायस्थ की संपत्ति कुर्क कर चुकी हुई है। किसी पत्रकार की इस तरह से संपत्ति कुर्क करने का यह अनोखा मामला था। cbi और ईडी दोनों का मानना है कि प्रबीर पुरकायस्थ News Click जो चलाता है वो चीनी फंड से चलता है और देश के कई सारे पत्रकारों को उससे फंडिंग होती है। देश विरोध के षड्यंत्र में अक्सर इसीलिए इस तरह के पत्रकार देखे जाते हैं। रवीश कुमार लंबे समय से खलियर हो चुका हुआ है, तो अब वह भी फरफराने लगा। तो क्या पूंछ पर पांव पड़ते ही रवीश कुमार भारत के खिलाफ षड्यंत्र करने लगा? एक इनाम के पाने के षड्यंत्र में रवीश विदेश यात्रा पर निकले, तो कहां-कहां निकले? जो व्यक्ति यह कहता रहा बीबीसी के साथ इंटरव्यू में कि उसके पास पैसे नहीं कि वो कैमरामैन रखकर यूट्यूब चला सके, ऐसी घटिया स्तर का गरीबी का नुमाइश करने वाला अमेरिका, इंग्लैंड समेत पूरे यूरोप की यात्रा करते हुए अब सऊदी अरब की यात्रा पे भी है। पूरे गल्फ कंट्री में रवीश कुमार एक नया खेल भारत के खिलाफ खेल रहा है। अल जजीरा को दिए इंटरव्यू में उसने यह पूरा षड्यंत्र भारत को बदनाम करने के लिए किया कि भारत की MEDIA सरकार के एजेंडे पर चलती है। रवीश कुमार ने अल जजीरा के को दिए इंटरव्यू में यह पूरी कोशिश की कि भारत के लोकतंत्र को चोटिल किया जाए, उसे बदनाम किया जाए। एक ऐसा प्रदेश, एक ऐसा देश कतर, जहां अभिव्यक्ति की आजादी के कोई मायने नहीं। अब सोचिए कतर जैसे देश में यदि अभिव्यक्ति की आजादी पर विमर्श हो एक रिचर्ड नामक एंकर के साथ रवीश क्या-क्या खेल खेल रहा है, जरा इसे समझिए।
आ, मैं जानता था कि कौन आदमी आ रहा है और कौन आदमी जा रहा है। जो पत्रकारिता या जितनी भी पत्रकारिता हम कर सके, जब एनडीटीवी डॉक्टर रॉय के पास था और हम लोगों ने बहुत लिमिटेड रिसोर्स से, बहुत तरह के चैलेंजेस से जो हम कर पाए, जो आ रहा था उसके पास मुझे पता था कि पैसा तो बहुत है, मगर वो सवाल पूछने की हिम्मत नहीं कर सकता है। लेकिन अगर आप कंटेंट उनका देखें तो उससे बहुत साफ हो जाता है कि ये MEDIA, ये MEDIA दो, दो मास्टर को सर्व करने के लिए आया है। एक मास्टर जो उसको ओन करता है और एक मास्टर जो पॉलिटिकल मास्टर हैं एक तरह से। बाद में कई एंकरों ने उसे छोड़ा भी, तो मुझे कोई शक नहीं था कि ये कौन है, हु इज़ ही. धरती पे जितने भी न्यूज़ चैनल है वो खरीद सकते हैं, पर मोदी सरकार से सवाल नहीं पूछ सकते हैं।
रवीश कह रहा है कि मोदी से सवाल नहीं कर सकते, जो सवाल करते हैं उसे खरीद लेते हैं, हम खुद बिकाऊ नहीं हैं। बड़ी शातिराना तरीके से एक चिरकुट से एंकर से रवीश कुमार अर्नब गोस्वामी का नाम लिवाता है। वो खुद नहीं लेता अर्नब का नाम, बड़े शातिराना तरीके से वह यह भी खेल खेलता है। रवीश कुमार इतने से नहीं मानता, वो ये कहता है 2014 आते आते सैकड़ों न्यूज चैनल सांप्रदायिकता फैलाने लगे और ये न्यूज चैनल जो सांप्रदायिकता फैला रहे थे दरअसल narendra modi सरकार का एजेंडा चला रहे थे। जो काम खुद सरकार नहीं कर सकती थी वो उसने अपनी MEDIA से कराया। रवीश कुमार के एक एक खेल से यह लग रहा है कि चूंकि मैग्सेसे अवार्डी है तो उसके खिलाफ सरकार कार्रवाई नहीं कर पा रही है, इसीलिए वो देश के खिलाफ षड्यंत्र उसी के माध्यम से चलाया जा रहा है। तो क्या गोदी MEDIA कहने वाला जो खुद सालों गोदी में रहा, आका के सत्ता जाते ही जो लगातार फरफराने लगा, वो इस ठसक में है कि उसके ऊपर कार्रवाई इसलिए नहीं हो सकती कि वो मैग्सेसे अवार्डी है। इस इंटरव्यू से एकदम से साफ लग रहा है, इसके एक एक अंश बता रहे हैं कि किस तरह वो भारत को बदनाम करने का एजेंडा चला रहा है। तो क्या ये सब News Click में आए पैसे का कमाल है? क्या ये सब पूरा चीनी एजेंडे का खेल है और भारत सरकार मौन है? दरअसल अब जब खतरा आने लगा, प्रवीर पुरकायस्थ गिरफ्तारी के तलवार लटक गए, उसकी संपत्ति कुर्क होने लगी, तो खलियर खैरातियों ने कहना शुरू कर दिया अपने यूट्यूब चैनलों पर कि हमें गिरफ्तार कर लो। लेकिन क्या रवीश को इस गिरफ्तारी से कोई डर नहीं लग रहा?
क्या उसे लगता है कि वो एक इंटरनेशनल मुद्दा बन जाएगा और इसका फायदा उठाया जा रहा है? लेकिन देश के खिलाफ षड्यंत्र करने वाला क्या इस तरह के एजेंडे का फायदा उठा सकता है? लगातार एक्टिव हुई सरकार जो अब संसद के अंदर कह रही है कि News Click जैसे संस्था चीनी पैसे से चलते हैं। congress पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बीच जो समझौता है उसका भी खुलासा सदन के अंदर होता है और देश के गृह मंत्री इस पर बयान देते हैं। तो क्या इतना सामान्य होगा रवीश कुमार का देश के खिलाफ एजेंडा चलाना? महत्वपूर्ण यह है कि एजेंडा अल जजीरा जैसे चैनल पे चलाया जाता है जो कतर जैसे देश से संचालित है, जो ऐसे ऐसे देश से जहां जो ओसामा बिन लादेन जैसे संस्था के एजेंडों से चलता हो। तो समझ में आता है कि गोदी MEDIA कहने वाले खुद किसकी गोदी में खेल रहे हैं और देश के खिलाफ कितना खतरनाक एजेंडा चला रहे हैं। जिसने खुद हमेशा झूठ की पत्रकारिता की, delhi दंगा में जिसने दंगाई शाहरुख खान को अनुराग मिश्रा बना दिया, जिसने पूरे खेल में भारत के गृह मंत्री के खिलाफ झूठी और मक्कारी की पत्रकारिता की, जिसका पूरा पत्रकारिता झूठ और फरेब पर है, वो ये कह रहा है कि भारत में झूठ की पत्रकारिता हो रही है। कमाल की बात यह है कि रवीश कुमार जो जीवन, जो जिसने अपनी पत्रकारिता की आधी जिंदगी पत्र छांटने का काम किया, एक एजेंडे के तहत प्रणय राय ने उसे स्क्रीन पे उतारा जब इंडिया में मिडिल फैमिली का दौर चलने लगा, जब सोशल MEDIA का दौर आया। वो रवीश कुमार कह रहा है कि pm ने अक्षय कुमार को इस्तेमाल इंटरव्यू दिया, रवीश कुमार को नहीं।
My job is to ask question, especially when Prime Minister goes and invites some film star to give a, a scripted kind of interview.
मतलब आपको नींद आती ही नहीं है साढ़े तीन चार घंटे के बाद?
If you wanted to say that you have done so much, you should not have invited Akshay Kumar. You should have invited Ravish Kumar.
तो क्या रवीश कुमार तय करेंगे कि प्रधानमंत्री किसको इंटरव्यू दे? दरअसल अब अल जजीरा के खेल में रवीश का पूरा एजेंडा फंस गया है। News Click जैसी चीनी सांप के पर पांव रखते ही रवीश कुमार और उसका पूरा कुनबा फरफराने लगा है। लेकिन दिलचस्प दूसरी तरफ देखिए कि रवीश कुमार के आका राजदीप सरदेसाई अब सरेंडर कर रहे हैं। ऐसा क्यों? जिस राजदीप सरदेसाई ने गुजरात दंगे से लेकर तमाम उस दौर में फर्जीवाड़ा की पत्रकारिता की, जहर उगलने की पत्रकारिता की, मोदी के खिलाफ जिसने अपनी पूरी पत्रकारिता को लगा दिया। अब prime minister मोदी के महिमा मंडन में क्या कुछ कह रहे हैं, जरा सुनिए।
मोदी जी उस जमाने में पटेल डोमिनेटेड गुजराती politics में एक तरह से ओबीसी नेता की तरह जाने जाते थे। मुझे अभी भी याद है उन्नीस में जब bjp पहली बार गुजरात में जीती थी, छोटा सा ऑफिस था उनका खानपुर में। मोदी जी बाहर बैठे थे, खाकरा खा रहे थे। बड़े नेता bjp के शंकर सिंह वाघेला, केशु भाई पटेल, सुरेश मेहता अंदर की रूम में बैठे और मैं मोदी जी के साथ बाहर बैठा हूं। मैं, मैं नरेंद्र भाई को कहता हूं, क्योंकि उनका काफी योगदान था उस विक्ट्री में, उन्होंने बिल्कुल मैनेजमेंट उस विक्ट्री की की थी। वो मुझे कहते हैं नहीं नहीं वो बड़े लोग, उनको बैठने दीजिए, मैं यहां हूं। उनको बुलाया नहीं गया था उस मीटिंग में, आप सोचिए। अब यही है ना, उन्नीस सौ सतासी में मोदी जी पहली बार एक तरह से अपनी एक पहचान बनाते, 87 में म्युनिसिपल इलेक्शन होता है अहमदाबाद में, और वो क्या करते, हर गली नुक्कड़ में जाकर पोस्टर्स देख रहे हैं कि पोस्टर लगे हुए हैं कि नहीं सब bjp कैंडिडेट्स के, और कैसे वो स्कूटर के पीछे बैठे हुए हैं। स्कूटर कौन चला रहा है सोचिए, अमित शाह। अब मेरे दोस्त यही बात है, ये कई नेताओं को ये पता चलना चाहिए। आज वो इस लेवल पर पहुंच गए, लेकिन कहां से आए हैं, ये जर्नी है लाइफ में, ये कोई वनडे मैच नहीं है politics. ये 40 साल से वहां बैठे हुए हैं, ये 40-50 साल का परिश्रम है, यू कैनॉट डिनाई.
दरअसल सरदेसाई ये मंत्र कई बार अपना चुका। 2014 में जब narendra modi की सरकार आई तब से वो केचुल बदलने का प्रयास कर रहा है। इसीलिए prime minister मोदी की चापलूसी में किताब लिखी और प्रधानमंत्री को देने गिफ्ट करने की का कई प्रयास किया, फेल हुआ तो फिर अपने एजेंडे पर चलने लगा। लेकिन अब की बार वो prime minister मोदी के महिमा मंडन से समर्पण करना चाह रहा है। दरअसल कई एक गैंग जो हाँफ चुके, थक चुके हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो एजेंडा सिलसिला इस उम्मीद में जारी किए हुए हैं कि 2024 के बाद फिर खैरात युग आएगा। इस आस में बैठी पत्रकारिता तो की जा सकती है, लेकिन देश के खिलाफ ये षड्यंत्र, क्या सरदेसाई अपने चेलों को समझाएंगे कि षड्यंत्र एक व्यक्ति के विरुद्ध तो हो सकता है, लेकिन देश के खिलाफ नहीं। उम्मीद की जानी चाहिए रवीश कुमार के इस बड़े षड्यंत्र पर सरकारी हथौड़ा वैसे ही चलेगा जैसे News Click पर चला है। बहुत बहुत धन्यवाद।